नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TechSultans चैनल पे। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Git और GitHub के बारे में। सो, ये दोनों ही टूल्स अगर आप एक डेवलपर हैं या कोडर हैं तो आपके काम की चीज़ है दोस्तों, बहुत ही एसेंशियल टूल है दोनों। तो चलिए बारी-बारी से बात करते हैं इन दोनों के बारे में।
सो, सबसे पहले बात कर लेते हैं Git के बारे में कि Git होता क्या है। जैसा कि आप देख सकते हो उनकी वेबसाइट पे जो Git की डेफिनेशन लिखी हुई है यहाँ पे, Git is a free and open source distributed version control system designed to handle everything from small to very large projects with speed and efficiency. So दोस्तों यहाँ पे जो मेन टर्म है वो है distributed version control system. So version control system in the sense कि जो भी हम अपने files में जो चेंजेस करते हैं उसको कंट्रोल करना, उसको मैनेज करना, मतलब उसको किस तरीके से एफिशिएंटली मैनेज कर सकते हैं, वो Git का काम है दोस्तों। और डिस्ट्रीब्यूटेड इन द सेंस कि वो अलग-अलग डिवाइसेस पे साइमल्टेनियसली यूज हो सकता है। जैसे कि इसको अगर हम, अगर हम एक एग्जांपल से समझें तो हम ये कह सकते हैं कि मान लो कि फोर पीपल का ग्रुप है और वो किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है। सो उनमें से इंडिविजुअली अलग-अलग मॉड्यूल पे वो काम कर रहे हैं। सो उनके हर एक के सिस्टम में Git इंस्टॉल्ड होना चाहिए दोस्तों। जब Git इंस्टॉल्ड होगा उसके अंदर तो हर जो भी बंदा अपने अपने लोकल सिस्टम में चेंजेज करेगा और चेंजेज को कमिट करेगा, वो उसका जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो Git हर एक के सिस्टम में रखेगा। फिर उसको वो एक सेंट्रलाइज्ड सिस्टम पे पुश भी कर सकते हैं, जो कि फिर Git के यूज करके जो दूसरा बंदा है वो उस उन फाइल के चेंजेस को अपने में पुल कर सकता है। कहने का मतलब है पहले बंदे ने कुछ चेंजेस करा और उसको अपने जो सेंट्रलाइज्ड सर्वर है उसके ऊपर उसने पुश कर दिया। उसके बाद जो सेकंड वाला बंदा है वो उस सर्वर से जो चेंजेस किए गए हैं उसको अपने लोकल सर्वर में पुल कर सकता है, तो वो डेटा भी उसके पास आ जाएगा। फिर वो उस कोड के ऊपर और अगर कुछ वर्क करना है तो वर्क करेगा, या फिर उस कोड को जो सामने वाले बंदे ने लिखा है उसको डिबग करेगा, चेक करेगा कि क्या है वो कोड। सो, इसलिए इसका नाम डिस्ट्रीब्यूटेड version control system है दोस्तों, क्योंकि ये डेवलपर्स को फ्रीडम प्रोवाइड कर दे रहा है कि कोड को ट्रैक करने का, कि किसने कब क्या कोड लिखा है, और साथ-साथ इसकी मदद से हम जिसने भी जो भी चेंजेज करा है उन चेंजेज को पुश या पुल भी कर सकते हैं। अगर मान लो किसी ने चेंज किया है वो मुझे अपने सिस्टम पे चाहिए तो मैं उसको पुल कर लूँगा, और अगर मेरे मैंने कोई चेंजेज किया है तो उसको मैं सेंट्रलाइज सर्वर पे पुश कर दूंगा। सो ये पुश, पुल और कमिट जो भी हम कर पा रहे हैं दोस्तों वो Git command line tool की हेल्प से ही हम कर पा रहे हैं। सो आप कह सकते हो कि ये कितना हेल्पफुल है, क्योंकि जब भी हम किसी लार्ज प्रोजेक्ट पे काम करेंगे तो ऐसा नहीं है कि सारा का सारा प्रोजेक्ट एक ही बंदा करेगा, उस पर बहुत सारे जो पूरी टीम इन्वॉल्व होती है। तो हर एक टीम के सिस्टम में GitHub इंस्टॉल होता है, वो अपना अपना जो मॉड्यूल है वो कंप्लीट करता है और उसको जो है पुश कर देता है सेंट्रलाइज्ड सर्वर पे।
और फिर जो बाकी के टीम मेंबर्स है उसको पुल कर लेते हैं अपने सिस्टम में, और फिर उसके अंदर अगर और भी कुछ ऐड करना होता है तो ऐड करते हैं, नहीं तो उसको कंबाइंड करके जो है वो एक सॉफ्टवेयर रेडी हो जाता है। सो इस तरीके से जो है दोस्तों प्रोजेक्ट्स पे काम करने में Git जो है हमारी बहुत हेल्प करता है। और सबसे मेन जो इसका काम है दोस्तों वो चेंजेस जो हैं उसको एग्जैक्टली सेव्ड रखता है कि कब किसने क्या चेंजेस करे हैं। सो इस तरीके से हम इसको, इसकी मदद से जो है अपने जो प्रोजेक्ट है उसको बहुत अच्छे से ट्रैक कर सकते हैं एक एफिशिएंट वे में। सो उम्मीद करता हूँ आपको Git का बेसिक आइडिया हो गया होगा कि Git क्या है और इसको हम कैसे यूज करते हैं। सो दोस्तों अब बात कर लेते हैं GitHub की, कि Git के बाद हमें GitHub की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो पहले जो मैं बात कर रहा था सेंट्रलाइज्ड सर्वर की, Git तो दोस्तों जो हमारे चेंजेस हैं उसको लोकली अपने सिस्टम में स्टोर कर पा रहा है, बट Git की मदद से हम जो सेंट्रलाइज्ड सर्वर पे पुश और पुल करने की बात कर रहे थे तो वो सेंट्रलाइज्ड सर्वर वो GitHub है दोस्तों। GitHub as a centralised server काम करता है। ये एक ओपन सोर्स ये भी प्लेटफॉर्म है दोस्तों जो कि आपको एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है जहाँ पे आप Git की रिपोजिटरी को सेव कर सकते हो और अपने दोस्तों के साथ उसको कोलैबोरेट भी कर सकते हो, मतलब अपने टीम मेंबर्स के साथ उसके साथ कोलैबोरेट भी कर सकते हो। जैसा कि मैंने अभी पीछे बताया कि हम एक टीम में कैसे एक प्रोजेक्ट पे वर्क करते हैं कि एक बंदा कुछ भी उसमें चेंजेज कर रहा है उसको पुश कर दे रहा है और फिर उसको जो है जो दूसरा बंदा है वो वहाँ से पुल कर ले रहा है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो पॉसिबल हो पाती है दोस्तों Git और GitHub की वजह से, क्योंकि Git चेंजेस को मैनेज कर रहा है, वो लोकली सिस्टम पे मैनेज कर रहा है, और जो GitHub है दोस्तों उसको स्टोर करने का एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड करा रहा है, जिसके ऊपर जो सारे चेंजेस है जो Git के द्वारा किए गए हैं कमिट, वो सारा का सारा जो डेटा है वो एक सेंट्रलाइज्ड सर्वर GitHub पे स्टोर रहता है।
सो दोस्तों अभी तक समझ में आ गया होगा कि Git और GitHub दोनों क्या है और कैसे ये काम करते हैं। ये तो हो गया थियोरेटिकल नॉलेज दोस्तों। अब हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि एक्चुअली में किस तरीके से हम किसी प्रोजेक्ट को बनाते हैं लोकली और उसको Git की मदद से पहले तो हम अपने जो रिपोजिटरी है उसको लोकली क्रिएट करेंगे और फिर उसको Git की मदद से दोस्तों GitHub के ऊपर पुश करेंगे, वहाँ पे अपनी सारी फाइल्स को सेव करेंगे और कुछ जो हम हमारी जो डायरेक्टली हम Git पे के ऊपर रिपोजिटरी क्रिएटेड है उसको हम क्लोन करना सीखेंगे कि अपने सिस्टम में कैसे कमांड लाइन के थ्रू हम उसको डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें वर्क कर सक-, सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको GitHub पे आना है और अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है अगर आपने क्रिएट नहीं किया है तो। जस्ट आपको यहाँ आना है और साइन अप पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। सो मैं यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी एंटर कर रहा हूँ और फिर कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपने लिए क्रिएट पासवर्ड कर सकते हो, जो भी आपको पासवर्ड सूटेबल लगे वो यहाँ पे एंटर कर देना आप अपने अकाउंट में लॉगिन करने के लिए। उसके बाद ये आपसे यूज़र नेम एंटर करने के लिए कहेगा, वो यूज़र नेम यूनिक होना चाहिए दोस्तों। जो भी अवेलेबिलिटी हो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अपना जो है यूज़र नेम कुछ भी अपने अकॉर्डिंग जो है चूज कर सकते हो, क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद ईमेल प्रेफरेंसेस का ये बॉक्स आएगा, चेक बॉक्स। अगर आप चाहते हो इनके प्रोडक्ट्स अपडेट्स के बारे में तो आप इसे चेक कर देना, नहीं तो वैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये वेरीफाई करने के लिए कहेगा, ये जो नॉट रोबोट वाला ऑप्शन है, सो इसको इस तरीके से अलाइन करके वेरीफाई कर देना है आपको। जैसे ही आप वेरीफाई कर दोगे दोस्तों, आपको जो एक ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे कि आप जो है वेरिफिकेशन कोड जो आपके ईमेल पे मिली है उसको यहाँ पे एंटर कीजिए। जो भी आपके ईमेल पे कोड आया है दोस्तों वो इस तरीके से आपको डाल देना है। जैसे ही आप कोड डालोगे इस तरीके से कुछ एनिमेशन आएगा और ये देख सकते हो हमारे जो डैशबोर्ड है उसको इनिशियलाइज कर रहा है और ये इस तरीके से जो है हमारा अकाउंट क्रिएट हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे इंपोर्ट रिपोजिटरी और क्रिएट रिपोजिटरी का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है दोस्तों, और सेम आपको अपने सिस्टम में अगर आपने ये जो Git है वो डाउनलोड नहीं कर रखा है तो आपको डाउनलोड कर लेना है। और इसको चेक करने का तरीका मैं बता देता हूँ। जस्ट आपको आना है यहाँ पे और यहाँ पे Git हाइफन हाइफन वर्जन लिखना है। सो, अगर आप देख सकते हो यहाँ पे Git वर्जन ये दिखा रहा है, मतलब जो मेरे सिस्टम में है वो ऑलरेडी जो Git है वो इंस्टॉल्ड है। सो, अब हम हम अपने Git को अपने जो ये GitHub है इससे कनेक्ट करेंगे दोस्तों। यहाँ पे हमने जो ये आ, हमारा जो अकाउंट है TechSultan का, इससे हम अपने लोकल सिस्टम को इसमें कनेक्ट करना सीखेंगे कि कैसे हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो कनेक्ट करने के लिए दोस्तों कुछ एक कमांड्स आपको देने पड़ेंगे। सो चलिए देखते हैं कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। सो कनेक्ट करने से पहले दोस्तों आपको यहाँ पे एक अपने लिए रिपोजिटरी क्रिएट कर लेना है जिसके अंदर हम वर्क करने वाले हैं, जिसको हम यूज करेंगे। सो यहाँ पे जस्ट आपको प्लस पे क्लिक करना है और क्रिएट न्यू रिपोजिटरी पे क्लिक करके यहाँ आ जाना है और यहाँ पे आपको अपना नाम देना है जो भी आप रिपोजिटरी बनाना चाहते हो। सो यहाँ पे आपको जो भी आपको नाम है प्रोजेक्ट का देना चाहते हो वो दे सकते हो। मैं फ़िलहाल यहाँ पे डेमो प्रोजेक्ट नाम दे देता हूँ। सो इसके नीचे दोस्तों यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन भी दे सकते हो कि ये प्रोजेक्ट किससे रिलेटेड है। सो यहाँ पे आप कुछ भी डिस्क्रिप्शन दे सकते हो और ये ऑप्शनल है, बट ठीक है, याद रखने के लिए हम दे देते हैं कि this is my demo project. So यहाँ पे मैं लिख देता हूँ this is my demo project. इसके बाद दोस्तों ये आ जाता है प्राइवेट और पब्लिक। सो दोस्तों यहाँ पे आपको प्राइवेट और पब्लिक में से जो भी चूज करना है आप कर सकते हो। अगर पब्लिक चूज करोगे तो ये जो आपका फाइल है वो पब्लिकली एक्सेसिबल रहेगा। उसके बाद आपको रीडमी फाइल पे यहाँ पे क्लिक कर देना है ताकि जो रीडमी फाइल है वो उस आपके लिए GitHub अपने आप ही क्रिएट कर लेगा।
इसको छोड़ देना दोस्तों, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना अभी फ़िलहाल के लिए। और नीचे आपको जो क्रिएट रिपोजिटरी का बटन मिल दिख रहा है दोस्तों, उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट रिपोजिटरी पे क्लिक करोगे, GitHub आपके लिए एक जो डेमो प्रोजेक्ट के नाम से आपका रिपोजिटरी जो है वो क्रिएट कर देगा। देख सकते हो यहाँ पे जो मैंने नाम दिया था और जो डिस्क्रिप्शन दिया था वो नीचे रिटर्न है दोस्तों। और ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारे जो प्रोजेक्ट का जो ऊपर यूआरएल है वो भी ऊपर आप देख सकते हो, जो हम इसका यूज करने वाले हैं इस यूआरएल का अभी कनेक्ट करने के लिए अपने लोकल मशीन के थ्रू। हम जो अपना प्रोजेक्ट कंप्यूटर पे बनाएंगे उससे इसको कनेक्ट करेंगे, जो भी चेंजेस हम वहाँ करेंगे वो यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट होगा। अब चलिए देखते हैं वो कैसे करते हैं। सो, सबसे पहले हम अपने डेस्कटॉप पे आते हैं दोस्तों और एक न्यू फोल्डर बना लेते हैं डेमो प्रोजेक्ट के नाम से, जिस प्रोजेक्ट में हम लोकली काम करने वाले हैं। सो, इसको हम वी एस कोड में ओपन करेंगे। उसके लिए ब्लैंक वाले स्क्रीन पे जो है जस्ट आपको अपने फोल्डर को ड्रैग कर देना है इस तरीके से, और ये जो है आपका प्रोजेक्ट जो है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे मैं एक फ़ाइल ऐड कर लेता हूँ जिसको हम अपने मेन सर्वर पे पुश करेंगे, ताकि हमें पता लगे कि जो भी चेंजेस हम लोकली कर रहे हैं वो वहाँ पुश हो रहा है। सो, दोस्तों उस चेंजेस को पता करने के लिए मैंने यहाँ पे index dot H T M L file एक क्रिएट करी है, आप देख सकते हो। और ये हमारा जो एडिटर है उसमें index dot H T M L create हो गया है। तो यहाँ पे हम इसमें थोड़ा सा कोड लिखने वाले हैं दोस्तों एच टी एम एल का। सो यहाँ पे जस्ट मैं एच टी एम एल फॉर्मेट में कोड लिखता हूँ। टाइटल में मैं यहाँ पे this is my demo project, तो यहाँ पे मैंने ये टाइटल में डाल दिया दोस्तों। तो और बॉडी सेक्शन में हम यहाँ पे एक हेडिंग दे देते हैं दोस्तों, और हेडिंग में भी हम डाल देते हैं this is my demo project. So यहाँ पे मैंने इसको डाल दिया है और जो है टर्मिनल में इसको यहाँ से ऊपर से इस तरीके से एक टर्मिनल भी हमने टर्मिनल विंडो जो है हमारा उसको ओपन कर लिया है। और यहाँ पे जो सबसे पहला आपको कमांड देना है दोस्तों वो git init का देना है दोस्तों। So git init command product जो हमारा प्रोजेक्ट है उसको इनिशियलाइज करने के लिए यूज होता है। जैसे ही आप इसका कमांड दोगे आप देख सकते हो Git इसके अंदर इनिशियलाइज हो जाएगा, Git इसको रिकॉग्नाइज करने लग जाएगा हमारे प्रोजेक्ट को। अगर हम डेस्कटॉप पे फोल्डर में जाएं और अपने फोल्डर को ओपन करें तो आप देख सकते हो एक हिडन फाइल Git जो है वो क्रिएट हो चुका है इसके अंदर। सो, ये अब रेडी है दोस्तों। इसके अंदर Git का कमांड जो भी हम देंगे Git का कमांड वो इस पर अब वर्क करेगा। सो, दोस्तों यहाँ पे जो दूसरा कमांड है वो डालना है git add. Git add command जो है प्रोजेक्ट में ऐड करने के लिए यूज होता है दोस्तों, Git के अंदर ऐड करने के लिए। तो git add dot dot सारी फाइलों को इंक्लूड करेगा जो भी हमने ऐड कर रखा है प्रोजेक्ट में। जैसे ही आप एंटर करोगे आप देख सकते हो यहाँ पे जो स्टेटस है वो इसका यू से ए में चेंज हो सक चुका है। पहले ये अनट्रैक्ड था, अब ये एडेड हो चुका है। आप इसको होवर करके चेक कर सकते हो। अब ये हमारे Git के रिपोजिटरी में ऐड हो चुका है।
सो दोस्तों, जो हमने जो index dot H T M L file create करी थी वो अनट्रैक्ट से अब हमारे Git में एडेड हो चुका है। अब हम एक कमेंट के थ्रू इसको कमिट करेंगे दोस्तों। सो कमिट करने के लिए यहाँ पे एक कमांड देना है आपको, git commit hyphen m, और उसको फिर कॉलन में जो हमें कमेंट देना है कि ये फाइल में हमने जो चेंजेस करे हैं उसके बारे में हम कुछ भी कमेंट डाल सकते हैं। सो इसमें मैं डाल देता हूँ this is my first commit. So commit डालने के बाद जस्ट आपको एंटर पे प्रेस कर देना है और जैसे ही आप एंटर पे प्रेस करोगे आप देख सकते हो यहाँ पे जो इंडेक्स डॉट फाइल है वो कमिट हो चुका है। कमिट इन द सेंस अब ये सर्वर पे जाने के लिए बिल्कुल रेडी है दोस्तों। सो दोस्तों आप देख सकते हो जो हमारा ये लोकली सर्वर पे जो हमारा लोकल कंप्यूटर पे ये कमिट तो हो चुका है। अब इसको हमें अपने GitHub पे पोस्ट करना है, इसको GitHub में पुश करना है, तो वो कैसे करेंगे? सो, उसके लिए सबसे पहले आपको आना है अपने GitHub के अकाउंट पे और यहाँ से जो आपका प्रोजेक्ट URL है वो रिपोजिटरी के अंदर आके और आपको जो ऊपर से पूरा URL है प्रोजेक्ट का उसको आपको कॉपी कर लेना है। उसको आप कॉपी करने के बाद आप ये अपने टर्मिनल पे आओगे और यहाँ पे एक आपको कमांड देना है ओरिजिन सेट करने के लिए। सो ओरिजिन सेट करने के लिए जो कमांड होता है दोस्तों, git remote add origin, और उसके बाद जो है वो अपना जो URL है वो पेस्ट करके आप एंटर कर देना। जैसे ही आप एंटर करोगे सो ये आपका जो रिमोट ओरिजिन है वो सेट हो चुका है दोस्तों। सो इसके बाद हम पुश करेंगे। पुश करने के लिए पुश कमांड का यूज करेंगे, git push hyphen u, और उसके बाद जो है वो ओरिजिन लिखेंगे हम, और उसके बाद जो है हम मास्टर कहाँ पुश करना है, मास्टर ब्रांच में पुश करना है, तो हम यहाँ पे मास्टर लिखेंगे। सो जैसे ही हम इसको एंटर करेंगे ये हमसे साइन इन करने के लिए कहेगा। फर्स्ट टाइम ये इसको इस तरीके से साइन इन करने के लिए कहेगा। Git, अगर आप विजुअल कोड स्टूडियो यूज कर रहे हो तो ये एक्सटेंशन के थ्रू आपको साइन इन यूज करने के लिए कहेगा। तो आपको यहाँ पे अपना अकाउंट अब साइन इन करना है। दोस्तों यहाँ पे आपको जो है अपना यूज़र नेम डालना है या ईमेल एड्रेस, जो भी आपका main email primary email address है जो जो GitHub पे रजिस्टर्ड है वहाँ पे, या फिर यूज़र नेम डालना है। तो मैं यहाँ पे डालता हूँ अपना, और यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है दोस्तों, और इस तरीके से साइन इन करना है, नॉट नाउ. और यहाँ पे देख सकते हो ये जो रिपोजिटरी है प्राइवेट एंड पब्लिक को ऑथराइज करने के लिए कह रहा है, तो जस्ट आपको ऑथराइज विजुअल स्टूडियो पे क्लिक कर देना है और इसको अलाउ पे क्लिक कर देते हैं। अब ये हमने कर दिया दोस्तों, ठीक है दोस्तों। अब ये देख सकते हो यहाँ पे वो हम अपने GitHub पे जाते हैं और चेक करते हैं क्या यहाँ पे, ये देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे हमारे में ब्रांचेज बन चुकी है मेन में, और ये जो हमारा मास्टर के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे index dot H T M L
कमिट हो चुका है दोस्तों। देख सकते हो यहाँ पे जो हमने क्रिएट किया था ये फाइल जो है हमारी वो यहाँ पे कमिट हो चुकी है दोस्तों। तो इस तरीके से दोस्तों अब हम अब हम कुछ भी चेंजेज करेंगे, एक बार हमने इसको कनेक्ट कर दिया, अब हम यहाँ पे कुछ भी चेंजेज करेंगे तो वो वहाँ पे कमिट होगा। सो दोस्तों अभी आप देख सकते हो जो हमारा यहाँ पे ब्रांच है वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यही वाले जो कोड है वो यहाँ पे देख सकते हो आप। और इसके अंदर हम अब कुछ और चेंजेज करेंगे और उसको भी अपना जो ओरिजिन सर्वर है यहाँ पे मास्टर ब्रांच के अंदर हम उसको पुश करेंगे। सो इसके अंदर आप देख सकते हो पाथ तो हमने सेट कर ही रखा है। अब यहाँ पे मैं कुछ चेंजेज करता हूँ, इसके अंदर हम मैं इसी को कॉपी पेस्ट कर देता हूँ और ये एच टू कर देता हूँ मैं इसको, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, और इसको मैं सेकेंड हेडिंग इस तरीके से हमने इसको डाल दिया दोस्तों। अब जैसे ही मैं इसको सेव करूँगा आप देख सकते हो यहाँ पे मॉडिफाइड का सिंबल आ जाएगा। और एक काम करते हैं, एक और फाइल भी हम ऐड कर लेते हैं, आ, कुछ भी एक डाल देते हैं हम, text dot H T M L, और text dot H T M L में भी दोस्तों आप यहाँ पे ऐड कर देंगे हम, और यही सेम चीज़ कंटेंट। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये अनट्रैक्ड अनट्रैक्ड है अभी, इसको अभी हमने न्यूली ऐड किया है। सो अब चलते हैं, अब इन दोनों फाइल को हम अपने सर्वर पे पुश करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसको जो है वो ऐड करेंगे, और उससे भी पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, कभी भी आपको Git स्टेटस करके आप चेक भी कर सकते हो कि किस फाइल में क्या-क्या चेंजेस करे हैं। अभी तो यहाँ पे दो फाइल है, मान लो जब बहुत सारी फाइल्स आ जाएगी तो वहाँ पे इस तरीके से आपको यहाँ पे दिखेगा भी, इस तरीके से आप ओवर करके भी चेक कर सकते हो। बाकी Git स्टेटस एक कमांड होता है दोस्तों, ये आपको प्रॉपर डिटेल दे देगा कि किस फाइल में क्या-क्या चीज़ें हुई है। सो देख सकते हो यहाँ पे ये आ, बता रहा है कि जो हमारा index dot H T M L में हमने कुछ चेंजेस किए हैं जो मॉडिफाइड हुआ है, और एक और भी है अनट्रैक्ड फाइल जिसको हमने ऐड नहीं किया अभी, text dot H T M L. So सबसे पहले हम इन फाइलों को ऐड करेंगे दोस्तों। सो ऐड करने के लिए फिर से वही git add command देना है और डॉट डालना है ताकि सारी फाइलें एक साथ ऐड हो जाए। जैसे ही आप ये डाल दोगे ये ऐड हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो स्टेटस सिंबल चेंज हो चुका है, एडेड। अब इसको जो है हम कमिट करेंगे दोस्तों। सो कमिट करने के लिए आपको git commit और हाइफन एम और यहाँ पे जो है आपको अपना देना है, यहाँ पे कमिट में कमेंट डाल देता हूँ, added a text dot H T M L and changes in index file.
and done some changes in index file. So दोस्तों इस तरीके से आप जो भी कम, कमिट में आप जो भी आपको याद रखने के लिए मैसेज देना है वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। और जैसे ही आप इसको इस तरीके से एंटर करोगे आप देख सकते हो कि ये जो है हमारा जो स्टेटस है यहाँ पे ये सारा का सारा चेंज हो चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री फाइल चेंज और जो ये बता भी रहा है हमको, और यहाँ पे एक फाइल जो हमने क्रिएट भी करा है वो भी यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब इसको हम पुश करेंगे दोस्तों। सो पुश करने के लिए पुश करेंगे हम अपने यहाँ सर्वर पे। अभी आप देख सकते हो अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँ अभी वो लोकली सेव हुआ है, अभी ये यहाँ पे हमारा टेक्स्ट डॉट फाइल भी नहीं आया है और यहाँ पे जो चीज़ें हैं अभी शो अप नहीं हुई है जो भी हमने चेंजेज करा है। तो जब तक हम पुश नहीं करेंगे वो चेंजेज शो नहीं होगा। सो सबसे पहले हम यहाँ पे Git पुश कमांड देंगे। अब यहाँ पे क्योंकि हमने पिछले वाले कमांड में इसको पाथ वगैरह मास्टर वगैरह सेट कर रखा है तो हमें दोबारा से इसको ओरिजिन बताने की ज़रूरत नहीं है। वैसे अगर अलग ओरिजिन में इसको डालना चाहें तो यहाँ पे ओरिजिन पास भी कर सकते हैं हम, बट यहाँ पे हम सीधा इसको Git पुश का कमांड देंगे। जैसे ही हम Git पुश का कमांड देंगे जो चेंजेज है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा दोस्तों। सो चलिए मैं यहाँ पे कमांड देता हूँ Git पुश का। सो देख सकते हो दोस्तों मैंने Git पुश डाल दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हो इसने जो है हमारा यूआरएल जो हमने सेट कर रखा है GitHub TechSultan demo project, और यहाँ पे इसने मास्टर के अंदर जो है वो कर दिया है इसने चेंजेस। सो अब चलते हैं इसके ऊपर और इसको करते हैं रिफ्रेश। जैसे ही मैं रिफ्रेश करूंगा आप देखना यहाँ पे text dot H T M L भी आ जाएगा और इसके अंदर जो हमने चेंजेस किए हैं वो भी यहाँ पे शो होगा। सो करते हैं इसको रिफ्रेश। सो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे जो हम हमने जो भी ऐड करा था वो यहाँ पे चेंज हो चुका है और यहाँ पे text dot H T M L में भी सेम कंटेंट आ चुका है क्योंकि text dot H T M L में भी हमने यही डाल रखा है सेम, और इंडेक्स में भी यही है और ये यहाँ पे चेंज हो चुका है दोस्तों। ये यहाँ पे आप देख सकते हो इसके अंदर जो है चेंजेस आ चुके हैं दोस्तों। सो इस तरीके से जो है आप दोस्तों आप कोई भी फाइल इसके अंदर क्रिएट कर सकते हो और डायरेक्टली पुश एंड कमिट भी कर सकते हो। और अगर आपको डायरेक्ट कमांड से नहीं करना है तो ये आपको जो विजुअल कोड स्टूडियो है वो यहाँ पे ऑप्शन भी दे देता है दोस्तों। यहाँ पे भी आप डायरेक्टली यहाँ पे आप देख सकते हो कमिट एंड पुश का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आप जो भी मैसेज डालना चाहो कम, कमिट के मैसेज में जो वहाँ पे आप डाल रहे थे, ये वाला जो मैसेज हमने अभी एंटर करा था यहाँ पे, ये एडेड, ये इस मैसेज की बात कर रहा हूँ। सीधा मैं इसको यहाँ से भी डाल के और कमिट पे क्लिक कर सकता था, कमिट एंड पुश कर देता यहाँ पे, तो भी ये जो है हमारा फाइल जो है वो सर्वर पे चला जाता। तो उसको इस तरीके से आप भी कर सकते हो।
तो दोस्तों आपको अब समझ में आ गया होगा कैसे जो है आप अपने प्रोजेक्ट को जो है वो इस तरीके से आप अपने ओरिजिन पे पुश कर सकते हो बहुत ही ईजिली। सो दोस्तों अब हमने कमिट और पुश करना तो सीख लिया कि कैसे हम अपने चेंजेस को, फाइल्स को ऐड करते हैं और कैसे उसको कमिट करते हैं और कैसे ओरिजिन सर्वर पे पुश करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों जो हमने जो मेन इसका पर्पज़ था कि हम इसको यूज़ क्यों कर रहे हैं। आखिर हमारे लोकल सर्वर पे तो कोड पड़ा हुआ है ही, उसको हम चाहे तो गूगल ड्राइव पे भी रख सकते हैं, वहाँ पे भी हमारा सेफ पड़ा रहेगा। बट नहीं, इसका यूज़ करने का मेन जो फ़ायदा था कि जो हम अपने चेंजेस है उसको कैसे ट्रैक कर सकते हैं। तो अब रियल टाइम में देखते हैं दोस्तों, ये हमने इसके अंदर जो मास्टर के अंदर हमने ये फाइल बनाई है, मान लो एक मिनट मैं आपको शुरू से दिखाता हूँ। हम अपने प्रोजेक्ट पे चलते हैं रिपोजिटरी के अंदर, और यहाँ पे जो हमने प्रोजेक्ट बनाई है आप देख सकते हो यहाँ पे ये बता रहा है कि लास्ट जो अपडेट हुआ है वो थर्टीन मिनट एगो हुआ है। सो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ दोस्तों। अब देखो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इनिशियल कमिट जो दिखा रहा है, ये जब मैंने पहले कमिट करी थी तो ट्वेल्व आवर ट्वेल्व आवर्स एगो दिखा रहा है। अब इसके अंदर अगर मैं जाता हूँ अंदर मेन मेन ब्रांच में, एक्चुअली इसके अंदर तो कुछ होगा नहीं क्योंकि हमने मेन में नहीं करा था, हमने मास्टर के अंदर ऐड करा था। सो मास्टर में हम यहाँ से चेंज कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखो अब पूरी की पूरी हिस्ट्री दिख रही है दोस्तों कि कब कब क्या क्या चेंजेज हुई है। सो यहाँ पे अगर मैं मान लो, और यहाँ पे अगर मान लो कोई किस कोई बंदा पुल करेगा तो भी यहाँ पे अभी इसमें पुल नहीं हुआ है तो यहाँ पे पुल भी ऑप्शन में आएगा। यहाँ पे सबसे पहले तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और इस फाइल के ऊपर किसी भी कोड के अंदर जाके इन फाइल पे मैं क्लिक करता हूँ। देख सकते हो इसमें सेवन सेवन कमिट्स दिखा रहा है और यहाँ पे जब मैं क्लिक करता हूँ index dot H T M L पे, सो यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी पूरी पूरी हिस्ट्री चेक कर सकते हो। जैसे आप हिस्ट्री पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कब क्या आपने चेंजेज करे हैं वो सारा का सारा सिस्टम यहाँ पे डिस्प्ले होगा दोस्तों कि कब क्या आपने चेंज किया है। सो इस देखो इस समय पे ये चेंज किया है। अगर मान लो इसको मैं पहले वाले पे जाता हूँ यहाँ पे हिस्ट्री के अंदर, मान लो कि मैं इस वाले जो फर्स्ट कमिट है इसको चेक करता हूँ, सो आप देख सकते हो फर्स्ट कमिट वाला जो कोड है इतना सा है। सो इस तरीके से हम जो भी हमने चेंजेज किया उसका एक प्रॉपर हमारे पास एफिशिएंट वे में आप देख सकते हो एक ट्रैक रिकॉर्ड है। सो इसलिए दोस्तों GitHub का हम यूज करते हैं, Git और GitHub का यूज करते हैं। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों अब Git और GitHub के बारे में आपको सारा सिस्टम समझ में आ गया होगा कि कैसे ये प्रॉपरली वर्क करता है और कैसे डेवलपर्स जो वेब डेवलपर होते हैं, कोडर होते हैं, उनकी हेल्प करता है अपने कोडेड कोड को, जो भी उन, उन्होंने कोड अपनी मेहनत से लिखा है उसको सिक्योरली रखने में और जो उसके चेंजेस को ट्रैक करने में। अब ये बातें आपको क्लियर हो गई होगी। सो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में जो जिसमें हम लाइव प्रोजेक्ट पे किसी पे काम करेंगे और उसको भी मैं पुश करूँगा GitHub पे, तो और भी आपको ज़्यादा समझ आएगा। तब तक के लिए नमस्कार।